Welcome, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका आपके यूट्यूब चैनल में स्टडी विद मी में। और देखिए एजुकेशन सिस्टम में मतलब कि एजुकेशन के क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में वैकेंसी आ रखी है, तो इसके बारे में डिटेल में हम देखने वाले हैं। और ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के भर्ती है, पैंतालीस वैकेंसी है, दिल्ली में वैकेंसी है। ये मोटी बात हो गई। अब इसके अंदर की बात देखते हैं। ये जो मैंने एक स्क्रीनशॉट लिया है, ये मैंने एक website से लिया है, इसका नाम है E D U C D L dot N I C dot in. इसका मतलब यह है कि डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन जो दिल्ली की गवर्नमेंट है उसके द्वारा ये वैकेंसी जारी की गई है और ये पूर्णतः कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की भर्ती है। और ये जो वैकेंसी है ये Resource Person के नाम से इस पोस्ट पर आपकी वैकेंसी होने वाली है on contract basis under the Samagra Shiksha mission, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट का एक मिशन है कि सबको शिक्षा मिले, उस मिशन में ये वैकेंसी हो रही है, ठीक है। और इसकी क्या क्या शर्तें वगैरह वो सब मैं आपको नीचे बताने वाला हूँ। इसकी मोटी मोटी बातें हैं। इसका लिंक जो है ना इस website का जो मैंने ये लिया है स्क्रीनशॉट, इसका लिंक मैं आपको दे दूंगा ताकि आप इसमें ऑनलाइन अपना फॉर्म भर पाएँ। ये देखिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है, यहाँ पर क्लिक करोगे आप ऑनलाइन एप्लीकेशन भर दोगे, आप अपना प्रिंट कर सकते हो, यहाँ से सर्च एप्लीकेशन कर सकते हो। और ये जो मैं नोटिफिकेशन आपको दिखाने वाला हूँ इस पर क्लिक करके आप नोटिफिकेशन जान सकते हो। इसकी कुछ मोटी बातें देख लेते हैं, फिर मैं इसका लिंक भी आपको नीचे दे दूंगा ताकि आप सारी चीज़ें जान पाएँ। अब इसका नोटिफिकेशन देख लेते हैं। ये देखिए शिक्षा का अधिकार, सबको शिक्षा मिले, सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत आपकी वैकेंसी है, ये इसका नोटिस है। अब देख लेते हैं इसकी कुछ मुख्य बातें। इंगेजमेंट ऑफ 45 पैंतालीस वैकेंसी मैं पहले बता चुका हूँ। Resource Person के तहत आपकी भर्ती होने वाली है। इसकी इसेंशियल क्वालिफिकेशन दो है, कैटेगरी ए कैटेगरी बी। कोई आपके पास है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, परंतु आपके पास सीटेट की जो सर्टिफिकेट है वो होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। सीटेट पास होना सबसे ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि ये जो है ना एक सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत शिक्षा अभियान आता है। हालांकि दिल्ली गवर्नमेंट इसकी जो है ना रिक्रूटमेंट कर रही है, बट ये अभियान सेंट्रल गवर्नमेंट का है, इसलिए आपको सीटेट की अनिवार्यता है यहाँ पर। तो कैटेगरी वन के लिए आपके पास होना चाहिए ग्रेजुएट होना चाहिए, साथ में बीएड होना चाहिए, और बीएड वो भी स्पेशल एजुकेशन में, या फिर अगर आप बीएड जनरल हैं तो आपके पास कोई डिप्लोमा होना चाहिए स्पेशल एजुकेशन में, तब आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। कहने का मतलब स्पेशल एजुकेशन में या फिर बीएड हो, या फिर आपके पास बीएड अगर आपने नॉर्मल से भी कर रखा, बट you have, अगर आपके पास जो है ना डिप्लोमा है या डिग्री वगैरह है कुछ स्पेशल एजुकेशन के लिए, तब आप इसके लिए कर सकते हो अप्लाई। या फिर आपका पोस्ट ग्रेजुएशन की कोई डिप्लोमा है स्पेशल एजुकेशन में है, तब भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। ये सारी बातें यहाँ पर। पोस्ट ग्रेजुएशन में professional diploma in special education, तब आप इसमें विशेष शिक्षा में अगर आपके पास डिप्लोमा, डिग्री या बीएड है तभी आप इसके लिए अप्लाई कर पाओगे। जो कैटेगरी बी है इसके लिए देखेंगे आपका अच्छा बारह पास हो और साथ में आपके पास दो साल का डिप्लोमा है स्पेशल एजुकेशन में, तब आप कैटेगरी बी के लिए अप्लाई कर पाओगे, ठीक है। तो कैटेगरी ए में आपके पास ज़्यादा पेमेंट होगी क्योंकि उसमें डिग्री अच्छी मान रखी है, और इसमें क्या कक्षा बारह पास हो और साथ में आपके पास दो साल का डिप्लोमा है, जैसे कि डीएलएड है, जिसे आप बीटीसी के नाम से जानते हो, बीटीसी वगैरह आपके पास है, तो आप कैटेगरी बी के अंतर्गत अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि बीटीसी का नया नाम है डीएल, जिसे आप जानते हो, D diploma in elementary education, अगर आपके पास वो है तब आप इसमें अप्लाई कर पाओगे। लेकिन डीएलएड आपका स्पेशल एजुकेशन में होना चाहिए, ध्यान रखिएगा स्पेशल एजुकेशन में होना चाहिए। और इसमें ऑल इंडिया के बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, और इसमें ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आपके पास जो है ना आप किसी दिल्ली के ही होने चाहिए, आप किसी भी स्टेट के हो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और आपके पास सी टेट तो होना ही होना चाहिए अनिवार्य रूप से, अगर ये नहीं तो आप इसमें अप्लाई नहीं कर पाओगे। उम्र सीमा की बात करें, आपकी जो उम्र सीमा है वो मेल कैंडिडेट के लिए जनरल के 30 साल है, अगर आप फीमेल जनरल हो तब आपके लिए 40 साल है। और जो है ना सेंट्रल गवर्नमेंट के रूल के हिसाब से आप सब लोगों को उम्र सीमा में छूट मिलेगी, जैसा कि एस सी एस टी को 5 साल, ओबीसी के लिए 3 साल, फिजिकली हैंडीकैप्ड के लिए 10 साल। उम्र सीमा की बात हो गई यहाँ से। रिजर्वेशन आपको मिल, अब इसमें रिजर्वेशन की बात कर लेते हैं, जो दिल्ली की सरकार है उसके अनुसार जो है ना आपको इसमें छूट भी मिलेगी। टर्नओवर की बात कर लें, आपकी नौकरी कितने दिन की होने वाली है। रेगुलर बेसिस इकतीस तीन दो हज़ार बीस, कहने का मतलब करीब करीब आपकी जो है नौकरी आप यहाँ से जोड़ सकते हैं 31 मार्च 2020 तक की आपकी ये नौकरी होने वाली है। तो 2019 ये करीब करीब जुलाई आपका चालू हो चुका है, तो आप देख सकते हैं कि ये छः महीने ये बचे आपके पास, छः तीन नौ महीने, तो मतलब नौ महीने की ये नौकरी आपकी होने वाली है। आपको पेमेंट कितने मिलेगी, चालीस हज़ार रुपये अगर आप ग्रेड ए के लिए अप्लाई कर सकते हो। दो जो दो भागों में हमने कैटेगरी ए और बी में बांटी थी, तो ए वालों को चालीस हज़ार रुपये पर महीने मिलेगा और बी वालों को तैंतीस हज़ार रुपये पर महीने मिलेगा, क्योंकि ये जो है ना ग्रेजुएट हो चुके थे, आप ग्रेजुएट थे और ये कक्षा बारह पास थे, तो बारह पास वालों को कम पेमेंट मिलेगी, ग्रेजुएट वालों को ज़्यादा मिलेगी, जो कि हर जगह होता है। मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करें तो आपकी सिर्फ एक मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। मेरिट लिस्ट में अगर आपका नाम होता है, मेरिट लिस्ट आपकी तैयार होगी। आप देखो, while preparing merit list eighty percent weightage will be given on the academic performance of the applicant different level 10th 12th or equivalent, graduation in B.Ed special education and 2 years diploma in special education or post graduate diploma in special education or equivalent qualification category A and this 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 this, तो 20% वेटेज रहेगा। कहने का मतलब ये हुआ बच्चों कि आपके जो कक्षा 10 है, जो कक्षा 12 है, इनके सबसे ज़्यादा मार्क्स जुड़ेंगे, इनके मार्क्स जुड़े जाएंगे, 80% नंबर इनके लिए जाएंगे और 20% नंबर सिर्फ आपके बीएड के लिए जाएंगे, बीएड या अपने स्पेशल एजुकेशन में जो डिप्लोमा वगैरह कर रखा है। तो जिसके 10 और 12 में ज़्यादा नंबर हैं उन बच्चों के सिलेक्शन के चांसेस यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि 80% उनके मार्क्स जुड़ रहे हैं। तो ये बात इसकी हो गई। अब यहाँ से हम देख सकते हैं कि आपको जो ना काम क्या करना पड़ेगा। The resource person will be required to attend the to children with disabilities in any of the school assigned to them in the education department of Delhi. कहने का मतलब कि जो स्पेशल बच्चे हैं, मतलब कि जिनके फिजिकली हैंडीकैप बच्चे हैं, डिसेबिलिटी जिन बच्चों के पास में, उन बच्चों का जो स्कूल होता है वहाँ पर आपकी जो ना ड्यूटी लगाई जाएगी, उनके साथ डील करना होगा, उन्हें पढ़ाना सिखाना होगा, सारी चीज़ें आपको एजुकेशन से रिलेटेड उन्हें पढ़ाना होगा, जो डिसेबल्ड पर्सन हैं, जो डिसेबल्ड बच्चे रहेंगे, ये आपकी जो है ना ड्यूटी होने वाली है। और ये जो आपकी ड्यूटी है ये दिल्ली के आसपास ही रहने वाली, दिल्ली के बाहर आपकी नौकरी नहीं रहेगी। Candidate who have pass CTET shall only be considered, तो ध्यान रखिएगा अगर आपके पास सीटेट नहीं है तो आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर पाओगे। और ऐसा भी नहीं कि अगर आपने जो अभी रिसेंट में सीटेट का एग्जाम होने वाला है, अगर आप सोच रहे हैं कि उसमें अप्लाई कर दो, इसमें फॉर्म भर दो, तो ऐसा भी नहीं है। अगर आपका रिजल्ट आ चुका है, आप पहले सीटेट का सर्टिफिकेट होल्डर हो, तभी आप इसमें फॉर्म भर सकते हैं। नंबर ऑफ वैकेंसीज अभी तो 45 है, कुछ घटा बढ़ा भी सकते हैं, गवर्नमेंट जो चाहे वो वैसे भी कर सकती है। आगे देखेंगे, ये website है जो मैंने ऊपर आपको लिंक दिखाया था, इसी website पर जाकर आपको अपना ऑनलाइन फॉर्म भर देना है। और देर मत कीजिए क्योंकि इसमें ज़्यादा दिन नहीं है, शायद इसकी जो है ना आप यहाँ से देख सकते हैं 10 तारीख इसकी अंतिम डेट है। 1 तारीख मतलब कल से शुरू हो चुके हैं और 10 तारीख मतलब 10 जुलाई, 10 जुलाई इसकी अंतिम डेट है। तो आपके हाथ में आप कितने दिन बचे हैं, 7 दिन बचे हैं। अगर आप इसके लिए एलिजिबल हो तो जल्दी इस फॉर्म भर दिए, एक बेहतरीन पेमेंट के साथ कुछ दिनों के लिए आपकी जो है ना रोजी रोटी चलने वाली है। और आप साथ में अन्य गवर्नमेंट एग्जाम की भी तैयारी कर सकते हैं जो आपको अच्छा लगे। तब तक के लिए आपके हाथ में चालीस हज़ार रुपये आएंगे और चालीस हज़ार रुपये आज के ज़माने में ठीक ठाक हो जाते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा और इसका लिंक मैं नीचे दूंगा। कुछ और जानना पूछना चाहते हो कमेंट कर सकते हो। हम आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम।